Hello aspirants, how are you all? कैसे हैं आप लोग? आपके सामने हम एक नया बैच लेकर के आए हैं लक्ष्य IAS के माध्यम से। यूपी पीसीएस का सिल्वर बैच आपके लिए लॉन्च किया जा रहा है नाइन्थ अक्टूबर को। आप लोग जल्दी से जल्दी इस बैच के साथ जुड़ जाएं और अपना रजिस्ट्रेशन शीघ्र करा लें, क्योंकि पहले 500 बच्चों को इस बैच में 72% का ऑफ दिया गया है। चलिए अब आइए आकर बात करते हैं हम लोग यहाँ पर पीसीएस की। पीसीएस की तैयारी के दौरान हमें किस प्रकार से अपनी रणनीति रखनी चाहिए, ये बेहद महत्वपूर्ण। रणनीति के साथ साथ हमारा दृष्टिकोण क्या हो, किस तरीके से हम अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएं, वो एक जरूरी पहल है जो हमें सही समय पर कर लेनी चाहिए। अगर हम इसमें देर करते हैं तो हम कई बार अपने निश्चित लक्ष्य से पीछे छूट जाते हैं। यहाँ पर बिल्कुल भी हमें देर नहीं करनी है, अपने लक्ष्य को प्राप्त करना है और चुनौती को स्वीकार करते हुए उससे टकरा जाना है। इस तैयारी में हमने एक श्रृंखला शुरू की है कि हर विषय के बारे में बताया जाएगा, इस विषय को कैसे पढ़ें, उसका पाठ्यक्रम क्या है, क्या ट्रेंड रहा है पिछले चार पांच वर्षों में प्रश्नों को पूछे जाने का, और साथ ही साथ कैसे उसकी रणनीति तैयार की जाए कि उस पर एग्जाम को, इस एग्जाम को अच्छे से निकाला जा सके। तो करना क्या है, आइए सबसे पहले देखते हैं कि Polity को कैसे हम तैयार कर सकते हैं। Polity राज व्यवस्था, आप सभी जानते हैं कि यूपी पीसीएस के अंदर राज व्यवस्था, इतिहास, भूगोल, ये वो सब्जेक्ट हैं जो बेहद महत्वपूर्ण हैं, जिनसे बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं और इनकी अगर तैयारी अच्छे से की जाए तो मार्ग जो है वो सुगम हो जाता है। हमने इससे पहले Governance पे चर्चा की थी, Governance को कैसे तैयार किया जाएगा उसके संबंध में चर्चा की थी, क्योंकि मुख्य परीक्षा के अंदर हमने देखा कि Governance, अंतरराष्ट्रीय संबंध या फिर आंतरिक सुरक्षा, सामाजिक न्याय, ऐसे विषय हैं जिनके बारे में अक्सर छात्र परेशान रहते हैं कि इसमें क्या पढ़ना चाहिए। साथ ही साथ वहीं पे अगर हम इतिहास भूगोल की बात करते हैं, राजव्यवस्था की बात करते हैं, अर्थव्यवस्था की बात करते हैं, करंट अफेयर्स की बात करते हैं, तो छात्रों को कुछ ना कुछ इसमें आइडिया रहता है, अनुमान रहता है कैसे तैयारी की जाए। लेकिन फिर भी एक निश्चित तैयारी, निश्चित रणनीति के साथ अगर आप इसकी तैयारी करेंगे तो बेहद आसान रहेगा आपको इस एग्जाम को निकाल पाना। देखिए, एक बात तो दिमाग में बिल्कुल साफ बिठा लीजिए कि ये परीक्षा IAS की हो या पीसीएस की हो, इन परीक्षाओं को लेकर के जितना डर उत्पन्न कर दिया गया है, वास्तविकता में ये परीक्षाएं उतनी कठिन नहीं है।
लेकिन एक ऐसा माहौल बना दिया गया है कि किसी बच्चे के ये कहने मात्र से ही कि मैं IAS की तैयारी करूंगा या मैं पीसीएस की तैयारी करूंगा, सभी लोग ऐसे रिएक्शन देने लग जाते हैं, ऐसे बोलने लग जाते हैं कि अरे तुम क्या निकालोगे, इतना कठिन एग्जाम है। कई लोग पांच साल लगे रहे, छह साल लगे रहे, सात साल लगे रहे, नहीं निकाल पाए। तो यहां पर मैं सिर्फ एक ही बात कहना चाहूंगा कि पांच साल लगा देना और सही रणनीति के साथ लगा देना, दोनों में फर्क है। अगर इस एग्जाम को आप सही रणनीति के साथ तैयार करते हैं, सही दृष्टिकोण, सही अप्रोच आपका रहता है, तो आप निश्चित मान लीजिए ये परीक्षा बेहद आसान है। परीक्षा में बस इतना है कि ये आपसे परिश्रम मांगती है, एकाग्रता मांगती है, निरंतरता मांगती है। अगर आप निरंतरता के साथ एकाग्र भाव से लगातार परिश्रम करने के लिए तैयार हैं तो आप निश्चित मान के चलें ये परीक्षा बिल्कुल भी कठिन नहीं है। आज के इस वीडियो में हम Polity के बारे में, राज्य व्यवस्था के बारे में डिस्कस करेंगे। आइए देखते हैं Polity. स्ट्रेटजी, राजनीति, रणनीति एवं दृष्टिकोण। यूपी पीसीएस, उत्तर प्रदेश पीसीएस परीक्षा के लिए, जिसमें आप एसडीएम बनते हैं, जिसमें आप डिप्टी एसपी बनते हैं, उसके लिए यहां पर हम रणनीति तय कर रहे हैं। तो रणनीति क्यों आवश्यक है, सवाल ये उठता है। रणनीति क्यों आवश्यक है? रणनीति इसलिए आवश्यक है कि जब भी आप किसी युद्ध के लिए जाते हैं, किसी मिशन पर निकलते हैं, तो जब तक एक प्रॉपर प्लान ऑफ एक्शन नहीं होगा तब तक वो मिशन को अचीव करना आसान नहीं। तो मिशन की सफलता इस बात पर निर्भर ज्यादा करती है कि आपका प्लान ऑफ एक्शन कैसा है। तो रणनीति में यहां पर हमें यह देखना है कि जब हम तैयारी करने जा रहे हैं तो परीक्षा में प्रश्न कैसे पूछे गए हैं, परीक्षा का पाठ्यक्रम क्या है, उस पाठ्यक्रम को हमें किस प्रकार से तैयार करना चाहिए कि कम समय में अधिक से अधिक पाठ्यक्रम को हम तैयार कर लें और ऐसा कोई भी प्रश्न ना हो जिसका उत्तर हमें पता ना हो। देखिए, सबसे अच्छी बात इस परीक्षा के बारे में आपको मैं बता दूं कि इसमें सामान्यतः जो भी प्रश्न आएंगे वो ऐसे होंगे जो आपके पढ़े हुए होंगे, जिनका पाठ्यक्रम आपने देखा होगा। बस फर्क इतना है कि अगर आपने उनको फोकस नहीं किया होगा, उस पर ध्यान केंद्रित नहीं किया होगा या प्रयास नहीं किया होगा, तो आप उसकी स्ट्रक्चरिंग नहीं कर पाएंगे मेंस में या प्रीलिम्स में उसका सही आंसर मार्क नहीं। तो यहां पर यह ध्यान देना बहुत जरूरी है कि कैसे हम अपना प्लान ऑफ एक्शन ऐसा बना लें कि हमारी तैयारी अच्छे से हो जाए। इस वीडियो में हम क्या देखने जा रहे हैं, सबसे पहले मैं ये निश्चित कर दूं, इस वीडियो में हम देखेंगे कि Polity का यूपीपीसीएस में पाठ्यक्रम क्या है।
यानी किन किन टॉपिक्स पर यूपीपीसीएस में Polity या राज्य व्यवस्था के अंतर्गत प्रश्न पूछे जाते हैं। उसके बाद हम ये देखेंगे ये जो प्रश्न पूछे गए हैं पिछले वर्षों के एग्जाम में, तो पिछले वर्षों के एग्जाम में जो ये प्रश्न पूछे गए हैं, इन प्रश्नों में किस प्रकार से प्रश्न आए, कितनी संख्या में प्रश्न आए, ठीक है। तो ये एक यहां पर ट्रेंड देखने को मिलता है और ट्रेंड को अच्छे से समझ लेंगे तो आपके लिए ये आसान हो जाएगा कि पाठ्यक्रम के किस भाग पर हमें ज्यादा जोर देने की आवश्यकता है और किस भाग पर हम कम प्रयास भी करेंगे तो भी अच्छे नंबर ले आएंगे, ठीक है। Polity एक ऐसा ही विषय है जिसको अगर सरलतापूर्वक सहजता से समझा जाए तो निश्चित तौर पर कम प्रयास के द्वारा अधिक अंक अर्जित किए जा सकते हैं और दोनों ही परीक्षाओं में, ना सिर्फ प्रारंभिक परीक्षा में बल्कि मुख्य परीक्षा के अंदर, ठीक है। तो दूसरा हमारा रहेगा कि हम जो है देखेंगे ट्रेंड्स कैसा रहा है और फिर उसके बाद देखेंगे कि मुख्य परीक्षा के पिछले वर्ष के प्रश्नों की एक झलक देख लेंगे कि क्या झलक है, कैसे क्वेश्चन आए हैं, कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं, कैसे उनको लिखा जा सकता है। आंसर राइटिंग को हम यहाँ पे थोड़ा डिस्कस कर लेंगे। देखिए, इस चैनल पर, लक्ष्य के इस चैनल पर आपके लक्ष्य की तरफ ही हम आपको लेकर के जा रहे हैं, तो ऐसी कोई कमी नहीं छोड़ेंगे जिससे कि आप अपने लक्ष्य तक ना पहुंचे। यानी कि हमारा सदैव ये प्रयास रहेगा कि आप जितनी जल्दी हो सके अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लें। तो इसमें क्या करना है कि जो सबसे बड़ी बाधा आती है वो Prelims निकालना तो एक बाधा है, Prelims के बाद दूसरी जो बाधा आती है एग्जाम में वो मेंस के आंसर्स को लिखना। कैसे हम मेंस के आंसर्स को लिखें, तो इसमें प्रश्न आता है कि क्या प्रश्न को आप समझ पाए? अगर प्रश्न को आप समझ पाए तो क्या निर्धारित समय सी, समय सीमा, निर्धारित जो सीमा है उसकी शब्दों की, उसके भीतर आप उसको लिख पाएंगे? ये दो बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं, निर्धारित समय के अंदर लिखना और निर्धारित शब्द सीमा के अंदर। अगर शब्दों को आप सीमित नहीं रख पाए तो फिर प्रश्न आपका गड़बड़ हो सकता है, उत्तर में आपको अच्छे अंक नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो ये भी आज हम यहां पर सीखेंगे और न सिर्फ आज यहां सीखेंगे, यहां तो एक जनरल हम डिस्कशन कर लेंगे, इसके साथ-साथ हम लगातार इन प्रश्नों को आपके सामने लाते रहेंगे, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस आपसे कराते रहेंगे। आपको प्रश्नों को के उत्तर लिखने हैं, लिखने के बाद हमारे ऐप को डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद अपने लिखे हुए उत्तर उसमें अपलोड कर देने हैं। उन उत्तरों को हमारी टीम के द्वारा चेक किया जाएगा और चेक करने के बाद जो भी कमियां उनके अंदर रह गई हैं उन कमियों को बताया जाएगा और आपको मार्गदर्शन दिया जाएगा कि आप उन कमियों को आसानी से दूर कर लें। ठीक बात है, तो आइए आगे चलते हैं। इसके बाद फिर उसके बाद हम अप्रोच की बात करते हैं कि हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए, हमारे रिसोर्सेस क्या होने चाहिए, कि किस प्रकार से हम तैयारी करें, कौन सी किताबें पढ़ें, ठीक है, इस पे हम चर्चा अभी करेंगे। आइए आगे चलते हैं, जरा देखते हैं।
सिलेबस को देख लेते हैं। सबसे पहले पाठ्यक्रम देख लेते हैं। यूपी पीसीएस के अंदर पाठ्यक्रम में, राज्य व्यवस्था के पाठ्यक्रम में क्या-क्या टॉपिक हैं जो हमको कवर करने हैं, उसको आप सबसे पहले देखिए। देखिए, परीक्षा की तैयारी का सबसे अच्छा तरीका होता है कि आप सबसे पहले उस परीक्षा के पाठ्यक्रम को अच्छे से समझ लें। किसी भी परीक्षा की तैयारी बस ऐसे ही नहीं करनी चाहिए कि बस हमने फॉर्म भरना है, हमको तैयारी करनी है तो गए, किताबें खरीद लाए, किसी सीनियर से पूछ लिया, किसी कोचिंग में पता कर लिया और किताबें खरीद के लाए और पढ़ना शुरू कर दिया। ये स्मार्ट वर्क नहीं है। आज कंपटीशन बहुत बढ़ गया है, बच्चा बहुत जागरूक हो गया है, तो आपको भी उस जागरूक बच्चे से ज्यादा जागरूक बनना है। तो जागरूक बनने के लिए सबसे जरूरी है कि आप अपने अस्त्र और शस्त्र बिल्कुल तैयार रखें, जिससे कि आप अटैक करें और विजय हासिल करें। तो यहां पर सबसे पहले आपके लिए जरूरी है वो पाठ्यक्रम को समझना। तो जब पाठ्यक्रम को आप देखेंगे, ये आपके सामने हमने इसका पाठ्यक्रम एक डाला हुआ है, जिसमें भारतीय संविधान की बात की गई है, संघ और राज्य की जिम्मेदारियों और कार्य की बात की गई है, केंद्र राज्य के वित्तीय संबंध के बारे में बात की गई है, वित्त आयोग की भूमिका की बात की। ये सब टॉपिक जो हैं ये आपको अलग-अलग करके तैयार करने हैं। देखिए, आप पढ़िए, यहीं पे हम बात करते हैं स्ट्रेटजी की एक छोटी सी। जब भी आप तैयारी कर रहे हो, जब भी आप पढ़ाई कर रहे हो, तो सबसे पहले आप इस पूरे सिलेबस की एक कॉपी निकलवा करके, प्रिंट निकलवा करके अपने कमरे के उस दीवार पे लगा दीजिए जहां पर आप तैयारी करते हो। अगर किसी कारणवश ऐसा आप करने में असमर्थ हैं तो इसका एक प्रिंट आउट निकाल करके अपनी कॉपी के अंदर रख लीजिए। अब करना क्या है, जिस भी टॉपिक को आप पढ़ते जाइए उस टॉपिक को हाईलाइट करते जाइए कि ये टॉपिक हमारा तैयार हो गया है, इसको हमने पढ़ लिया है। तो पहली बार जब टॉपिक को हाईलाइट करिए तो किसी लाइट हाईलाइटर से या पेंसिल से वहां पे मार्क कर दीजिए। दूसरी बार जब आप उसके प्रश्नों को भी अच्छे तरीके से लगा लीजिए, प्रीलिम्स के सारे प्रश्न उसके हल कर लीजिए, तो उसको दूसरे कलर के हाईलाइटर से मार्क कर दीजिए। और तीसरी बार जब आप उस टॉपिक के मेंस के आंसर को लिख लीजिए तो उसको तीसरी बार मार्क कर दीजिए। इससे फायदा क्या होगा? इससे फायदा यह हो जाएगा कि एक टॉपिक को पहली बात तो आप तीन बार पढ़ लेंगे, ठीक है। तीन बार पढ़ने से क्या होगा कि आपकी समझ बहुत विकसित होगी। और सबसे बड़ा फायदा यह होगा कि जब पाठ्यक्रम के अनुसार पढ़ेंगे तो कुछ भी फालतू नहीं पढ़ेंगे और पाठ्यक्रम आपका पूरा समयानुसार पूर्ण हो जाएगा। आइए इसके आगे चलते हैं। ये आप सिलेबस है, ये सिलेबस आपको ऐप पर जाने के बाद आसानी से वहां पर मिल जाएगा। जब आप लक्ष्य IAS के ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे तो उसमें न सिर्फ आपको पूरा पाठ्यक्रम मिलेगा, बल्कि पिछले वर्ष के क्वेश्चंस जो हैं, क्वेश्चन पेपर, वो भी वहां पर आपको मिल जाएंगे, जिससे आपको एक सहजता ये हो जाएगी कि आपको प्रश्न पत्र के लिए इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा। आप उन्हीं प्रश्न पत्रों से प्रश्नों को लेकर के उत्तर लेखन कर सकते हैं, या फिर प्रीलिम्स के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं और उनको हमको आप भेज सकते हैं, अपने डाउट भेज सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर के पे आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। कोई भी क्वेरी हो आपकी, आप हमसे पूछ सकते हैं, आपको पूर्ण समाधान यहाँ पर प्रदान किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं यहाँ पे, आइए हम बात करते हैं। अब जब हम Polity की बात करते हैं, हमने सिलेबस भी देख लिया, अब हम इस सिलेबस के बाद ये देखते हैं कि ट्रेंड क्या है। अब इसमें हम Polity की बात करते हैं कि Polity में राज व्यवस्था में क्या ट्रेंड रहा है। तो 2017 से देखते हैं हम लोग। 2017 की प्रारंभिक परीक्षा में राज व्यवस्था से 19 प्रश्न पूछे गए और ये क्रम लगातार 2017, 18, 19 तक चलता रहा। हर साल 19 प्रश्न जो है वहां पर पूछे जा रहे थे, ठीक है। और ये प्रश्न हमेशा बेहद आसान होते हैं, बहुत आसान प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर आपने अच्छे से दो बार भी किताब की रीडिंग की होगी, सही तरीके से पढ़ा होगा, तो आप ये मान के चलिए कि इसमें से 14-15 क्वेश्चन तो आप निश्चित ही करके आए। इसके बाद फिर ट्रेंड बदलता है, बाईस बीस में देखिए 23 क्वेश्चन आए हैं और 21 में तो एकदम से 25 क्वेश्चन आए हैं। फिर 22 में ट्रेंड गिरा है, 23 आए हैं, लेकिन 23 में फिर से देखिए 21 प्रश्न आ गए हैं। अगर आप औसत निकालने का प्रयास करेंगे तो आप पाएंगे 19 से 20 क्वेश्चन का औसत आपको राज्य व्यवस्था के अंदर यूपीपीसीएस की प्रारंभिक परीक्षा में प्रश्नों का देखने को मिलेगा। यानी कि ये एक 150 प्रश्नों में 20 प्रश्न बेहद महत्वपूर्ण होते हैं। अगर ये 20 प्रश्न आपके सही हो जाएं तो निश्चित मान के चलिए कि आपको सफलता बड़ी आसानी से प्राप्त हो जाए। तो आइए इसके बाद आगे चलते हैं, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। अब एक बार जरा हम ध्यान से देखते हैं कि जब हमें तैयारी करनी है तो हमारी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। तो स्ट्रेटजी को तय करने के पहले हमें एक काम करने की बहुत जरूरत है। जो हमारा पूरा सिलेबस है उस पूरे सिलेबस को छोटे-छोटे भागों में विभाजित कर लेना है। जैसे कि संवैधानिक ढांचा जब हम समझते हैं तो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, संविधान का निर्माण कैसे हुआ, संविधान जो हमारा बनाया गया उस संविधान की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं, ठीक है, ये सब क्लासेस में कवर किया जाएगा। एक एक चीज ये क्लासेस में बताई जाएगी। जो बच्चे ऐप डाउनलोड करके हमारे कोर्स को ज्वाइन कर रहे हैं उनको ये सब लाभ लगातार मिलते रहेंगे। लेकिन अगर आप वैसे भी जानना चाहते हैं कि Polity की तैयारी कैसे करनी है, राज व्यवस्था कैसे पढ़नी है, तो भी यहां पर जो रणनीति हम बता रहे हैं वो आपके लिए बेहद प्रभावशाली होगी। तो इस तरीके से संविधान की प्रस्तावना, संघ एवं इसका क्षेत्र, नागरिकता, मूल अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, मूल कर्तव्य, संविधान का संशोधन, संविधान की मूल संरचना।
ये पहला पार्ट है, ठीक है। अब इस पहले पार्ट को तैयार कैसे करना, सवाल ये उठा कि इस पहले पार्ट को तैयार कैसे करना, यानी हम कैसे पढ़ें कि ये पहला भाग जो हमने देखा, जिसको हमने विभाजित कर लिया, इस भाग की तैयारी कैसे करेंगे। तो आप इस भाग की तैयारी करना चाहते हैं तो प्रथम दिवस आप ऐसा कर सकते हैं कि डे वाइज कर सकते हैं। सबसे पहले दिन, दिन आप अगर पढ़ना चाहते हैं तो ये दो टॉपिक एक साथ कवर कर लीजिए, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, यानी जो ऐतिहासिक उसका बैकग्राउंड है वो पढ़ लीजिए संविधान का, कैसे संविधान बनने से पूर्व क्या क्या चार्टर आए, कौन कौन से एक्ट आए, कौन कौन से काउंसिल एक्ट आए, कौन सा गवर्नमेंट एक्ट एक्ट आए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, तो इनको पढ़ लीजिए। उनको पढ़ने के बाद संविधान के निर्माण की प्रक्रिया क्या रही, किस प्रकार से इसकी मांग उठी, किस प्रकार से अंग्रेजों ने इसे स्वीकार किया, किस प्रकार से संविधान सभा बनाई गई, ये सारी बातों को बारीकी से एक एक करके समझते जाइए, इनका फ्लोचार्ट बनाते जाइए। अपनी कॉपी पे जब भी किताब पढ़िए तो उसका एक हल्का फ्लोचार्ट साइड में बनाते जाइए पेंसिल से। मुश्किल से 10-15 लाइन में आप उस पूरे फ्लोचार्ट को कवर कर लेंगे, जिसे हम माइंड मैप भी कहते हैं। दिमाग में एक उसकी संरचना तैयार कर लेना, और जितना पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन आप अपने दिमाग में सेट कर लेंगे उतना आपके लिए फैक्ट वाले क्वेश्चंस को हल करना आसान हो जाएगा। देखिए दो तरीके के क्वेश्चंस होंगे, एक में फैक्ट होगा और एक में क्या होगा, कॉन्सेप्ट होगा। जहां फैक्ट है वहां पे तो ये रणनीति एकदम कारगर होती है कि आपके दिमाग में अगर स्ट्रक्चर क्लियर है, फ्लो चार्ट क्लियर है, माइंड मैप आपका बिल्कुल अच्छे से बना हुआ है, आप ये मान के चलिए कि वो फैक्ट वाले प्रश्न जो हैं वो आपके बिल्कुल भी गलत नहीं होंगे। ठीक है, बिल्कुल बहुत आसान है, बेहद आसान है, सबसे आसान है Polity तैयार करना। और सबसे बड़ी चीज यह है कि राज व्यवस्था ऐसा विषय है जो कि बिल्कुल हमारे आसपास घरों में देखने को मिलता है। जैसे प्रधानमंत्री है, जैसे राष्ट्रपति है, उपराष्ट्रपति है, राज्यपाल है, मुख्यमंत्री है, ये सब संरचनाएं जो आपको संविधान में देखने को मिलती हैं वो अगर हम देखें तो हमारे सामाजिक परिवेश में भी देखने को आपको मिल जाएंगी। समझने की जरूरत है, तुलना करने की जरूरत है, फिर आपको याद बेहद आसानी से रहेगा। ठीक है, पढ़ना बहुत आसान है Polity को। तो इसके बाद salient features of the constitution, जो कॉन्स्टिट्यूशन के मुख्य फीचर्स हैं वो देख लेंगे और प्रस्तावना पढ़ेंगे। प्रस्तावना बेहद महत्वपूर्ण है। संविधान की प्रस्तावना इतनी महत्वपूर्ण है कि अगर इसको बारीकी से अच्छे से पढ़ा जाए तो संपूर्ण संविधान इसी में समाहित है। आप प्रस्तावना से पढ़ना शुरू करिए और पूरा संविधान खत्म हो जाएगा, तब आपकी प्रस्तावना का एंड होगा।
जिस दिन आपको Polity इस तरह समझ में आ गई, जिस दिन आपको राजव्यवस्था इस तरह समझ में आ गई कि आपने प्रस्तावना पढ़ना शुरू किया और सारे आर्टिकल शेड्यूल सब आपने उसी में कवर कर डाले, आप ये मान लीजिएगा कि उस दिन राजव्यवस्था से कोई ऐसा प्रश्न नहीं बन पाएगा जिसका जवाब आपके पास नहीं। ठीक है, तो प्रस्तावना को अच्छे से याद कर लीजिए, बारीकी से समझ लीजिए, एक एक उसमें हर शब्द का एक मीनिंग। प्रस्तावना वहां काम आती है जहां पूरा संविधान मौन हो जाता है, इसलिए प्रस्तावना पर विशेष जोर देंगे, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे कि उसके एक एक पॉइंट को समझते हुए। आइए आगे देखते हैं। फिर उसके बाद पीसीएस के एग्जाम को ध्यान में रखना है चूंकि, तो हम देखेंगे पार्ट्स में कैसे संविधान को डिवाइड किया गया, भाग में कैसे डिवाइड किया गया, पहले भाग में क्या है, दूसरे भाग में क्या है, तीसरे भाग में क्या है, चौथे भाग में क्या है, पांचवें भाग में क्या है, छठे भाग में क्या है। इस तरीके से संविधान को भागों में विभाजित किया गया है। ठीक है, तो संविधान को भागों में, जैसे पांचवें भाग में है जो है पार्लियामेंट के बाद यूनियन की बात की गई है, the union. तो अब वहां पर आपको यह ध्यान देने की जरूरत है कि भाग पांच में ये आता है। अगर सवाल उठा तो आप बता सकें ये चीज पंचायत किस भाग में है, ठीक है, या फिर the union किस भाग में है, फंडामेंटल राइट किस भाग में है, ठीक है। ये भाग, पार्ट्स, शेड्यूल्स, शेड्यूल्स और अमेंडमेंट्स जो बदलाव हुए हैं वो बदलाव बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे 76 में फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, वो बहुत महत्वपूर्ण है, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन ही उसे कहा जाता है, उसमें नई चीज, कई नई चीजें जोड़ी गई, ठीक है। प्रियम्बल में भी बदलाव किया गया, यानी कि उद्देशिका में भी बदलाव किया गया। तो अब ऐसे जो अमेंडमेंट्स हुए जिन्होंने संविधान में विशेष बहुत असर डाला, ठीक है, जीवन पर बहुत असर डाला लोगों के, संविधान से कानून बनाने की प्रणाली पे बहुत असर डाला, ठीक है, वो सारे अमेंडमेंट्स आपको अच्छे तरीके से याद रखने की जरूरत है। तो अमेंडमेंट्स याद रखेंगे और इन अमेंडमेंट्स के साथ साथ उनसे जुड़े हुए इंपॉर्टेंट केस याद रखेंगे। जैसे फंडामेंटल राइट का केस है, मसला है, तो फंडामेंटल राइट के मसले से केशवानंद भारती का केस जुड़ा हुआ है, तो केशवानंद भारती का केस जुड़ा हुआ है तो आपको यह जानना जरूरी है कि फंडामेंटल राइट के इस मसले की वजह से केशवानंद भारती का केस जुड़ा हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे जो भी इंपॉर्टेंट केसेस हैं उन इंपॉर्टेंट केसेस की मैं तो यहां पर सिर्फ आपको एक सलाह दूंगा कि आप ऐसे जो केस हैं जो कि संविधान संशोधन का कारण बन गए जिनके निर्णय, या फिर जो उनसे जुड़े हुए हैं, उनकी एक आप लिस्ट बना करके अपनी दीवार पर चिपका लें सामने, ताकि आप जब भी पढ़ने बैठे आपकी नजर उसके ऊपर पड़े, आपको वो याद हो जाए। ठीक है, थोड़ा सा मेहनत करना पड़ता है शुरू में जब तैयारी होती है तो ये थोड़ी सी मेहनत आपको करनी पड़ती है, आपको कुछ लिखना पड़ता है, लिख करके उसको एक जगह लगाना पड़ता है, ठीक, एक नियम कानून सिस्टम बनाना पड़ता है। लेकिन जैसे ही आपका एक प्रोसीजर और एस्टेब्लिश हो गया, उसके बाद आपके लिए त-, जो तैयारी है वो बेहद स्मूथ ठीक बात है। तो उसके बाद आते हैं इंपॉर्टेंट, फिर पढ़ेंगे union and its territory citizenship, नागरिकता, ठीक है, इनको एक साथ में पढ़ लेंगे। अब जो सबसे महत्वपूर्ण भाग आया, जिससे सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, वो है आपका मौलिक अधिकार, राज्य के नीति निदेशक तत्व और मौलिक कर्तव्य। इन भागों को हमेशा तुलनात्मक रूप में एक साथ पढ़ने की आवश्यकता है। यानी कि जब भी आप मौलिक अधिकार पढ़िए, साथ साथ क्या करिए, राज्य के नीति निदेशक तत्वों को, ठीक है। जैसे शिक्षा के बारे में मौलिक अधिकारों में भी बात की गई, शिक्षा के बारे में राज्य के नीति निदेशक तत्वों में भी बात की गई, शिक्षा के बारे में मौलिक कर्तव्य के बारे में, ठीक है। वहां प्रतिपाल्य को प्रतिपाल्य को आदेश दिए गए, वहां पर राज्य को निर्देश दिए गए, और यहां पर छह से चौदह वर्ष के लिए मैंडेटरी कर दिया गया कि अनिवार्य कर दिया गया कि इनको शिक्षा मिलेगी ही, फंडामेंटल राइट मौलिक अधिकार बना दिया, 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। अब इस प्रकार से अगर आप तुलनात्मक अध्ययन करेंगे तो आपके लिए पढ़ना बेहद आसान हो जाएगा, बहुत सहज हो जाएगा। और सबसे बड़ी चीज है कि जब भी आप तुलनात्मक अध्ययन करेंगे तो जब आप प्रश्नों की प्रकृति को देखेंगे, जब प्रश्नों को देखेंगे तो आप उनको आप पाएंगे कि कितनी आसानी से ये प्रश्न हल हो जा रहा है। आइए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्या, अब उसके बाद आता है केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट। अब सेंट्रल गवर्नमेंट यानी पार्ट फाइव। अब सेंट्रल गवर्नमेंट में आप देखिए कि राष्ट्रपति है, उपराष्ट्रपति है, प्रधानमंत्री है, केंद्रीय परिषद है, मंत्रिमंडल समितियां हैं। तो अब पढ़ने का तरीका, जैसे ही आपने फंडामेंटल राइट पढ़ लिया, आपने फंडामेंटल ड्यूटीज पढ़ ली, यानी मौलिक अधिकार पढ़ लिए आपने, आपने राज्य के नीति निर्देशक तत्व पढ़ लिए, आपने मौलिक कर्तव्य पढ़ लिए, अब आप संविधान के उस भाग पे आ गए हैं जहां पर आपको फेडरल स्ट्रक्चर को समझते हुए उसका तुलनात्मक अध्ययन करना है, संघात्मक ढांचे को समझते हुए तुलनात्मक अध्ययन करना है। यानी जब आप पढ़ रहे हैं तो आपको करना क्या है, आपको राष्ट्रपति जब भी पढ़ना है उसके साथ गवर्नर को कर देना, यानी एक तरफ आप राष्ट्रपति पढ़ लीजिए, फिर उसी के साथ ही आप गवर्नर पढ़ लीजिए। इससे फायदा क्या होगा कि जब दोनों को तुलनात्मक रूप से पढ़ रहे होंगे तो दोनों की शक्तियों में क्या अंतर है, कहां पे शक्ति राष्ट्रपति की ज्यादा है, राज्यपाल की कम है, ये आप अच्छे से समझ पाएंगे। कौन कौन से अधिकार राज्यपाल को दिए गए हैं, कौन कौन से राष्ट्रपति को दिए गए हैं, इनमें अंतर क्या है, वो आपके लिए समझना आसान हो जाएगा। तो यहां पर तुलनात्मक अध्ययन करेंगे सबका, राष्ट्रपति का गवर्नर के साथ में, पीएम का सीएम के साथ में, यानी प्रधानमंत्री का मुख्यमंत्री के साथ। ऐसे ही काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सेंट्रल की जो है उसका करेंगे, स्टेट की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के साथ में करेंगे, तुलना कर लेंगे, ठीक है। संसद पार्लियामेंट बेहद इंपॉर्टेंट है। तो पार्लियामेंट जब आप पढ़ रहे हैं तो पार्लियामेंट पढ़ने के तुरंत बाद आप राज्य विधायिका, यानी कहने का मतलब यह है कि पार्ट फाइव, भाग पांच और भाग छह को तुलनात्मक रूप से एक साथ अगर आप उसका अध्ययन करते हैं तो आपको डबल फायदा होगा। एक तो आपका समय बचेगा, पहली चीज। दूसरा, आपको तुलना करने के लिए अलग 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 से दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक ही बार में आप पढ़ लेंगे और एक ही बार में आप उसकी तुलना कर देंगे। उससे फायदा क्या होगा कि सारी बातों को आप कहीं अगर कुछ मुख्य बिंदु ऐसे हैं तो उनको अलग से नोट डाउन कर लेंगे, बाकी आप किताब के अंदर ही हाईलाइट कर लेंगे, आपके लिए आसान जाएगा, बेहद आसान वहां पर हो। ठीक है, संसदीय समितियां पढ़ेंगे, संसदीय मंच पढ़ेंगे, उच्चतम न्यायालय पढ़ेंगे। ये पार्ट सिक्स है, इसी को कंपैरिजन में उधर उच्चतम न्यायालय पढ़ रहे हैं तो इधर आप क्या पढ़ेंगे, उच्च न्यायालय पढ़ेंगे। यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की नियुक्ति कैसे होती है, तो उसी के कंपैरिजन में देखेंगे कि हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनकी नियुक्ति कैसे होती है, या फिर चीफ जस्टिस को या हाई कोर्ट के जजेस को कैसे हटाया जाता है, उनके हटाने की प्रक्रिया क्या है, उसको देखेंगे। इसको पढ़ने से फायदा क्या होगा, एक तो कंपैरिजन करेंगे तो आपको फायदा क्या होगा, आसान होगा, सहज होगा, जल्दी हो जाएगा। दूसरा फायदा क्या हो जाएगा कि जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो सामान्यतः तुलनात्मक ही पूछे जाते हैं, या उनकी आलोचना करने को आती है, या उनके संबंधों के संबंध में आ जाती है। ठीक है, जैसे संसद की बात कर लें तो विधायिका के और न्यायपालिका के संबंधों के पे प्रश्न आता है, यूपीपीसीएस में ऑलरेडी आ चुका है, ठीक है, आईएएस में भी आता है। तो दोनों जगह अब ऐसा तुलनात्मक अगर प्रश्न आया तो आपने तो पढ़ा ही तुलनात्मक है, आपको तो सोचने की जरूरत नहीं है। आपने जब तुलनात्मक पढ़ा तो आप क्या करेंगे, आप तुलनात्मक रूप से आसानी से लिखते हुए चले जाएंगे, क्योंकि आपकी अप्रोच ही वही रही थी। तो पहले ही अगर आप प्रश्नों को पढ़ के समझ के उसी अप्रोच के साथ सिलेबस तैयार करेंगे तो आप निश्चित मान के चलिए कि तैयारी करना बेहद आसान हो जाएगा। ठीक बात है। तो इसके बाद ऐसे ही पंचायती राज नगर निगम जब पढ़ेंगे तो इसकी भी तुलना करके ही पढ़ेंगे। ये कुछ चीजें हैं जो हमने यहाँ पे डिस्कस कर ली है, जिनके बारे में कि बताया कि आपको कैसे पढ़ना है। ठीक, अच्छा, यहां पर संवैधानिक निकाय जो है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज, ठीक है आपकी, और नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज यानी गैर संवैधानिक निकाय और संवैधानिक निकाय, इनका बहुत महत्व। जब भी आप Polity पढ़ रहे हो, राज्य व्यवस्था पढ़ रहे हो, तो आप एक बात विशेष रूप, ये वो बॉडीज हैं, चाहे वो संवैधानिक हो चाहे वो गैर संवैधानिक हो, दोनों ही प्रकार के निकायों में आप देखेंगे यूपीपीसीएस आप 20 का पेपर उठा लीजिए, 21 का पेपर उठा लीजिए, 22 का पेपर उठा लीजिए, आप पेपर उठाते जाइए, आप देखते जाएंगे कि हर साल इन बॉडीज के ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे, सीधे सीधे इनकी वर्किंग के बारे में क्वेश्चन पूछे। तो यहां से आने वाले क्वेश्चन, प्रीलिम्स की बात नहीं, मैं मेंस की बात कर रहा हूं, यहां से आने वाले जो प्रश्न हैं उन प्रश्नों का आंसर तो देना बेहद आसान होता है, वो फ्री के अंक। अगर आपकी लेखन शैली अच्छी है, आपकी स्ट्रक्चरिंग अच्छी है, मतलब ये तो वो प्रश्न हैं जो इन निकायों पे जो प्रश्न आते हैं उनमें तो ऐसे प्रश्न आते हैं कि जिसमें आपको स्ट्रक्चरिंग में भी बहुत मेहनत नहीं करनी, क्योंकि वो सीधा सीधा ही सवाल पूछ लेता है। इनके कार्यों की समीक्षा करिए या इनके कार्यों के बारे में बताइए, कार्यों का गठन और कार्यों का वर्णन कीजिए। तो अब ये तो सीधा प्रश्न है। अब उसने कैग के बारे में पूछ लिया, सीवीसी के बारे में पूछ लिया, उसने फाइनेंस कमीशन के बारे में पूछ लिया, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में पूछ लिया, इलेक्शन कमीशन के बारे में पूछ लिया। ये सीधा प्रश्न है। सीधा प्रश्न आएगा आपको 10 नंबर का, आप इसको 150 वर्ड में, 200 वर्ड में लिख करके आएंगे और आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। यानी 100 प्लस नंबर अगर आपको लाने हैं आराम से, तो बस आपको ये ध्यान रखना है कि इस जग, इन जगहों से जो एकदम फैक्ट वाले क्वेश्चंस आ रहे हैं वो फैक्ट वाले क्वेश्चन बिल्कुल भी गलत नहीं होने चाहिए, किसी भी कीमत पर गलत नहीं होने चाहिए। मतलब ये भी नहीं कि कार्यकाल गलत लिख के आ गए, ठीक है, या फिर अधिकतम आयु है गलत लिख के आ गए, या नियुक्ति के लिए जो समिति बनाई जा रही है उस समिति के जो मेंबर्स हैं, जैसे सीबीसी की नियुक्ति के लिए समिति बनाई जाती है तो उसमें जो मेंबर है प्रधानमंत्री है, गृह, गृह मंत्री है, या फिर आपका लोकसभा जो क्या बोलते हैं अध्यक्ष विपक्ष का नेता है। अब वो जो भी उसमें सदस्य हैं उन सदस्यों को आपको एकदम सही से याद रखना है कि ये ही सदस्य इसके अंदर होते हैं। अब वहां अगर आपने ब्लंडर किया, वहां पे आपने मूर्खता की, तो आपको दिक्कत होगी, आपके अंक कटेंगे, ना सिर्फ अंक कटेंगे बल्कि उसका प्रभाव आपके अगले प्रश्न पर। वो फैक्ट है, ये मान के चला जाता है कि एक तैयारी करने वाले बच्चा ये गलती बिल्कुल नहीं कर सकता। एक एस्पायरेंट से बिल्कुल ये उम्मीद होती है कि इस प्रकार के प्रश्न डाले ही इसलिए जाते हैं कि सहज थोड़ी देर बाद एग्जाम करते हुए बच्चा जो है अपने आप को सहज भी महसूस, ठीक है। तो इन बॉडीज को आप बहुत ध्यान से, बहुत अच्छे से समझेंगे, ठीक है। आइए अब देखते हैं, कुछ क्वेश्चनों की बात करते हैं यहाँ पे कि अब कुछ प्रश्नों को जैसे देखते हैं कि कैसे यूपीपीसीएस में प्रश्न आते हैं। यूपीपीसीएस में प्रश्न 8 नंबर और 10 नंबर के अंतर्गत आते हैं। समय जो इसमें शब्द सीमा होती है वो 125 वर्ड की होती है। अच्छा, कई बार ये प्रश्न होता है कि बच्चे पूछते हैं सर 125 वर्ड का है, अगर मैंने 130 लिख दिए तो, 115 लिख दिए तो। देखिए घबराइए मत, इससे कुछ नहीं फर्क पड़ता। आपने 115 लिखे, 130 लिखे, इससे फर्क नहीं। हाँ, 125 का है और आप 150, 60, 70 तक खींचते चले जा रहे हैं, दो पेज भर डाले हैं, तो वहां पर तब आपके अंक निश्चित तौर पे कट जाएंगे। क्योंकि वैसे भी जैसे ही आपने 125 शब्द के प्रश्न का उत्तर इतना लंबा लिखना शुरू किया तो आप अपने मूल स्ट्रक्चरिंग से जो है, ढांचे से जो है वो बाहर निकल जाएंगे और आप उसमें ऐसी बातें डालने लग जाएंगे, लिखने लग जाएंगे जिसका कि गलत प्रभाव। तो अभी जब भी आप लिख रहे हैं तो आप ये मान के चलिए, जैसे जो UPSC की कॉपी मिलती है आपकी, उस UPSC की कॉपी में एक साइड में सामान्य फॉन्ट में अगर आप लिख रहे होंगे तो 110 से 125 शब्द आप आसानी से लिख सकते हैं। तो एक पेज, एक पेज से थोड़ा सा ज्यादा, बस इतने में ही आपके 125 शब्द आते हैं। और अगर एक पेज से दूसरे पेज तक चले जाएंगे तो हाफ पेज तक तो 150 के आसपास जाएंगे। ये ये लेखन आपको तब समझ में आएगा जब आप रोज खुद लिखेंगे, मेरे कहने से नहीं। क्यों? क्योंकि आपकी फॉन्ट कैसी है, आपका लिखने का लिखावट छोटी है, बड़ी है, फैलावदार है, घनी है, ये लिखने पर पता चलता है। ठीक है, तो लगातार लिखने का जो प्रयास करेंगे पहले ही दिन से, जैसे ही तैयारी शुरू कर रहे हैं उसी दिन से जो भी पढ़ा है, जितना भी पढ़ा है, उसको एक बार लिख के ये जरूर जांचेंगे क्या मैं लिख पा रहा हूं। ठीक है, बाद में फिर उसको प्रश्नों के हिसाब से ही लिखना है, लेकिन शुरू में तो देखिए कि क्या मैं जो याद कर रहा हूं, जो मैं पढ़ रहा हूं, क्या वो मेरे दिमाग में कोई एक स्ट्रक्चर तैयार हो रहा है, उस चीज को मैं समझ पाया हूं यहां पर। तो यहां पर अब प्रश्नों को जैसे देखेंगे, प्रश्नों को, अब ये Polity का ही पेपर है, जीएस टू का पेपर है, बेसिकली ये जीएस टू का पेपर है, यूपी पीसीएस जीएस टू। अब जीएस टू के अंदर आपको पता है कॉन्स्टिट्यूशन आता है, Indian polity, constitution, governance, international relation, social justice, ये सारे टॉपिक यहां पर इसके अंतर्गत आते हैं। अब पहला प्रश्न देखें, नीति निर्माण में गैर सरकारी संगठनों की भूमिका की विवेचना कीजिए। अब गैर सरकारी संगठन क्या होते हैं? ये गैर सरकारी संगठन, प्रश्न आया आपका गैर सरकारी संगठन, यानी कि आपको पता है क्या होता है, एनजीओ होता है। ठीक है, आपने पढ़ा होगा Governance के अंदर। Governance में क्या है, तीन भागीदार हैं, बाजार है, सरकार है और नागरिक समाज। नागरिक समाज के अंदर आते हैं। अब ऐसा प्रश्न अगर आ जाए कि भूमिका की विवेचना कीजिए, तो सबसे पहली बात है ये वो प्रश्न है जिसको एक सामान्य व्यक्ति भी लिख सकता है, और जिस प्रश्न के बारे में, इस प्रश्न को अगर आप किसी से चर्चा करने जाएं तो एक सामान्य व्यक्ति भी कह देगा कि हाँ भैया एनजीओ जो है ऐसे ऐसे काम करते हैं। ठीक है, तो एनजीओ कैसे काम करते हैं, एनजीओ क्या करता है, एनजीओ एनजीओ है क्या बेसिकली? एनजीओ एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन होता है जो सरकार के काम को आगे बढ़ाता है, यानी एक कड़ी के रूप में काम करता है। किसके बीच में कड़ी होता है वो? यहां पर नागरिक के बीच में और गवर्नमेंट के बीच में। गवर्नमेंट और सिटीजन के बीच की कड़ी है ये एनजीओ। अब यानी सरकार की पहुंच जहां तक नहीं हो वहां पर अपनी पहुंच बनाने के लिए, अब उसकी पहुंच हो सके, उसके कार्यक्रमों की पहुंच हो सके, वो लक्ष्य पूरा करने के लिए एनजीओ अपनी भूमिका को निभाता है। ठीक है, तो पॉलिसी मेकिंग जब भी गवर्नमेंट कर रही होगी, अभी पीछे आपने देखा होगा कि जब लोकपाल को लेकर के बहुत धरना प्रदर्शन, अरविंद केजरीवाल, अन्ना हजारे, इन लोगों ने लोकपाल को कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा देने के लिए, उसकी नियुक्ति के लिए दिल्ली में बहुत बड़ा धरना प्रदर्शन। ठीक है, तो वो क्या है, एक एनजीओ की ही भूमिका है। एनजीओ ने ही आरटीआई, एनजीओ की वजह से ही आरटीआई को बनाना पड़ा सरकार को।
तो आपको जब एनजीओ की भूमिका डिस्कस करनी है तो आपको बताना पड़ेगा कि एनजीओ ने कौन कौन एनजीओ कौन कौन से प्रयास ऐसे कर रहा है जिससे कि सरकार अपनी पॉलिसी मेकिंग में वो ध्यान रखती है जो कि जनता चाहती है। ठीक है, एमकेएसएस की बात कर लें, मजदूर किसान शक्ति संगठन, उसका ही प्रयास है जिसका परिणाम हमें आरटीआई देखने को मिला। ठीक है, अरविंद केजरीवाल का परिवर्तन है, उसका प्रयास हमें आरटीआई देखने को मिला। तो यहां पर हमें यह ध्यान रखने की जरूरत है कि जब हम लिख रहे हैं, यह सीधा प्रश्न है, इसमें आपको कोई विशेष लिखने की जरूरत नहीं है। अब भूमिका की विवेचना में ध्यान देने की बात यह है कि भूमिका क्या है, एनजीओ की भूमिका पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है। जो बहुत सारे एनजीओ ऐसे भी होते हैं, वो क्या करते हैं, सरकार कार्यों में बाधा डालते हैं। कैसे? सरकार कोई विकास कार्य करने चलती है, कोई डैम बनाना चाहती है, तो वहां पर क्या होता है, एनजीओ वाले जाकर के धरना प्रदर्शन क्या करने लगते हैं, वो कहते हैं कि पर्यावरण को नुकसान होने वाला, इससे विकास कार्यों में बाधा बनती पड़ती है। ठीक है, लेकिन इससे बाधा भी पड़ती है। इससे क्या होता है कि सरकार सजग हो जाती है, और सजग जब हो जाती है तो क्या करती है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जैसे ट्रिब्यूनल्स क्रिएट कर देती है, एनजीटी बना देती है, जिससे कि जब भी कोई प्रोजेक्ट वर्क तैयार हो, जब भी कोई कार्यक्रम शुरू हो, तो उस कार्यक्रम में क्या हो जाए, उसको जांच लिया जाए कि ये पर्यावरण के अनुकूल है, कहीं पर्यावरण को नुकसान तो नहीं पहुंचा रहा। अब आप देखिए, उनके विरोध के कारण सरकार को अपनी पॉलिसी को चेंज करना पड़ा। तो अब सर आप यहां पे इस तरीके से जब आप पढ़ते हैं तो आपको ये ध्यान देना है कि पॉलिसी मेकिंग में एनजीओ पॉजिटिव जब रोल कैसे प्ले कर रहा है और नेगेटिव रोल कैसे प्ले कर रहा है, तो ये बात यहां पर ध्यान देने की जरूरत है। बस इसी को आपको सीक्वेंस में लिखने की जरूरत है। अब सीक्वेंस में लिखने की बात है कि सवाल उठता है कि सर हम प्रश्न लिखें आता है तो हमको कैसे लिखना चाहिए। तो हमेशा अपने प्रश्न का उत्तर क्या करिए, जब भी आप आंसर लिखने जाइए तो उस आंसर को इस तरीके से मुख्यतः डिवाइड कर दीजिए। ठीक है, ये जो इनिशियल पार्ट है शुरू में, ये तो बेसिकली आपके प्रश्न की भूमिका होती है। यहां पर आप भूमिका लिख दीजिए, यानी इंट्रोडक्शन लिख दीजिए, जिसके संबंध में जैसे गैर सर, गैर सरकारी संगठनों की बात की गई है तो एक भूमिका बता दीजिए कि गैर सरकारी संगठन क्या होते हैं, सरकार के साथ किस प्रकार संबंध होता है, जनता के साथ क्या संबंध होता है। और उसके बाद जब आप भूमिका बता देंगे तब उसके बाद आप उसी उस वो एक इनिशियल स्टेज की शुरुआत कर दीजिए। फिर उसके बाद पॉलिसी मेकिंग में उनकी भूमिका की विवेचना करनी, यानी आपको क्या करना है, इवेलुएट करना है। ठीक है, तो जब आप इवेलुएट कर रहे हैं तो आप पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों को बॉडी में, बीच में, ये जो उसकी बॉडी मध्य भाग जिसे कहते हैं, बॉडी, यहां पर उसकी क्या करिए, पॉजिटिव भी बताइए और नेगेटिव बताइए। पॉजिटिव वर्किंग से क्या इंपैक्ट पड़ता है, नेगेटिव सकारात्मक प्रभाव क्या पड़ रहा है या फिर नकारात्मक प्रभाव क्या पड़ रहा है, ठीक है, किस प्रकार से वो सकारात्मक कार्य करते हैं, यानी कि महिला विकास, बाल विकास, ठीक है, पर्यावरण संरक्षण, ठीक, इनको शिक्षा का प्रचार प्रसार। कोविड के दौरान हमने देखा, ये प्रश्न आया, क्यों आया? क्योंकि कोविड के दौरान हमने देखा कि एनजीओज ने बहुत भूमिका निभाई, लोगों के घर घर खाना पहुंचाया, दवाई पहुंचाई। तो ये भूमिका इतनी महत्वपूर्ण प्ले की, उसके अनुरूप ही सरकार ने भी धीरे धीरे, जब सरकार ने उन कार्यक्रमों को देखा, उन कार्यों को देखा, तो उसके अनुरूप सरकार ने क्या किया, नीतियों को भी निर्माण। तो आप यहां पर क्या करेंगे, इस तरीके से डिवीजन करते हुए पॉइंटर्स के फॉर्मेट में जब भी कोई बात लिखनी हो तो उसमें एक पॉइंट लिखिए यहां पर, और उस पॉइंट को लिखने के बाद, बाद उस टॉपिक को डाल दीजिए और उसको यहां पर पांच पॉइंट में डिवाइड कर दीजिए, चार पॉइंट में डिवाइड कर दीजिए। आंसर जितना आप पॉइंटर फॉर्मेट में लिख देंगे, अब वर्तमान में उतने ज्यादा ही नंबर, यानी अब आपका आंसर प्रेजेंटेबल ज्यादा होना चाहिए। पहले के आंसर लिखने की प्रक्रिया में और अब के आंसर लिखने की प्रक्रिया में थोड़ा परिवर्तन ये आ गया है कि अब जब कॉपी चेक करने वाला कॉपी चेक कर रहा होता है तो वो बिल्कुल सहज कॉपी चाहता है, वो चाहता है कि बिल्कुल आसानी से बिना मेहनत के कॉपी चेक हो जाए, और इसके लिए जितना स्पष्ट बिंदुवार आप अपने आंसर को लिखेंगे उतना बेहतर नंबर आपको वहां पर मिलता जाएगा। तो इस तरीके से लिखने के बाद लास्ट में अपना निष्कर्ष बता दीजिए कि क्या निष्कर्ष है आपका, वो आप यहाँ निष्कर्ष कर सकते हैं। आपका एक आंसर 125 वर्ड का या 200 वर्ड का तैयार यहाँ। ठीक बात है, समझ में आ गया। UPSC के अंदर यानी कि संघ लोक सेवा आयोग में 250 वर्ड का भी वो पूछ लेते हैं। ठीक, ऐसे ही भारत में नागरिक अधिकार का अधिकार पत्र प्रभावी नहीं बन सके, इन्हें प्रभावी, अब देखिए नागरिक अधिकार पत्र, नागरिक अधिकार पत्र यानी क्या है, सिटीजन चार्टर। ठीक है, कह क्या रहा है, शुरुआत में ही उसने कह दिया कि स्टेटमेंट दिया, भारत में नागरिक अधिकार पत्र प्रभावी नहीं बन सके हैं, इन्हें प्रभावी एवं अर्थपूर्ण बनाने की आवश्यकता है। मूल्यांकन कीजिए, मूल्यांकन कीजिए मतलब इवैल्यूएट, इवैल्यूएट जब भी कहेगा इसका मतलब क्या है, गुण और दोष दोनों बनाने हैं। तो अब आपको अगर नागरिक अधिकार पत्र क्या होता है, सिटीजन चार्टर क्या होता है, कैसे शुरुआत हुई आपको पता है कि ब्रिटेन में इसकी शुरुआत हुई, इंडिया ने 97 में इसको अपना लिया। इसमें सिक्स प्रिंसिपल्स होते हैं, क्वालिटी की बात की जाती है, चॉइस की बात की जाती है, स्टैंडर्ड की बात की जाती है, ट्रांसपेरेंसी की बात की जाती है, अकाउंटेबिलिटी की बात की जाती है, वैल्यू की बात की गई। तो इसके सिक्स प्रिंसिपल्स अगर आप जानते हैं तो आप यहां पर आंसर लिख सकेंगे कि इंडिया में ये प्रभावी क्यों नहीं हो पा रहा है, क्या कारण है। जैसे भाषा संबंधी समस्या है, ठीक है, अवेयरनेस नहीं है, कर्मचारियों को प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं दी गई है, ठीक है, जनता बहुत जागरूक नहीं है। तो ठीक, या फिर टॉप लेवल पर इसका इसका निर्माण किया जाता है, इसकी डिजाइनिंग में फ्लॉज हैं, इसका निर्माण जो है वो टॉप लेवल पे किया जाता है, लोअर लेवल पे जहां इसका एप्लीकेशन होना है वहां की परिस्थितियां विपरीत हैं या विभिन्न हैं। तो इन बातों को जब आप सिटीजन चार्टर पढ़ रहे हैं तो इन बातों को ध्यान दीजिए और उनके बिंदुगत एक स्ट्रक्चरिंग बना लीजिए, अपने पॉइंट्स बना लीजिए, अपनी कॉपी पे नोट डाउन कर लीजिए, ताकि ऐसा प्रश्न, क्योंकि ये सीधा प्रश्न है, इसमें आपको इधर उधर ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। ये रोजमर्रा की जिंदगी का प्रश्न है। आप बैंक जाते होंगे आपको सिटीजन चार्टर दिखता होगा, ठीक है, सरकारी कार्यालय जाते होंगे आपको सिटीजन चार्टर दिखता होगा, कई कार्यालयों में नहीं भी दिखता होगा, तो नहीं दिखता होगा तो आपको कारण जानना है क्यों नहीं दिख रहा, वही कमी है जिसकी वजह से प्रभावी नहीं हो। हिंदी या इंग्लिश में लिखा है, भाषा लोकल भाषा में ज्यादा उसको प्रचार प्रसार नहीं किया जा रहा, प्रभावी नहीं हो पा रहा। तो अब यहां पर क्या करेंगे आप, उसको इवेलुएट करते हुए, उसके गुण दोषों को बताते हुए अपना निष्कर्ष इसी तरीके से तीन भागों में विभाजित करके लिख देंगे, आपको अंक अच्छे। ठीक है, तो ये सीधे प्रश्न है। मेरा कहना है, मैं प्रश्नों के उत्तर को बहुत शॉर्ट में इसलिए डिस्कस कर रहा हूं कि मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा हूं फिलहाल यहाँ पे कि प्रश्नों को जब उत्तर लिखना है तो उससे पहले प्रश्न को यह समझ लेना है कि हम इसकी स्ट्रक्चरिंग कैसे करें। स्ट्रक्चरिंग करने का अगर आपके पास स्ट्रक्चरिंग है दिमाग में तो आप उस आंसर को बहुत फास्ट लिख पाएंगे। अगर आपका स्ट्रक्चर तैयार नहीं है तो उस आंसर को आप जल्दी भी नहीं लिखेंगे और प्रभावपूर्ण नहीं लिख पाएंगे। तो इसलिए क्या करना है, प्रभावपूर्ण भी लिखना है और जल्दी भी लिखना है। ठीक बात है, आइए आगे चलते हैं। आइए नेक्स्ट आगे बात करते हैं। देखिए कुछ प्रश्नों को और देखते हैं। आसान आसान प्रश्न है। प्रश्न दिखाने का सिर्फ इतना ही यहां पर मतलब है कि मैं ये दिखाना चाहता हूं कि जब आप तैयारी कर रहे होंगे तो आपको भी प्रीवियस ईयर के प्रश्न पत्र अपने सामने रखने चाहिए, ताकि आप ये बहुत आसानी से समझ सकें कि कहां से प्रश्न पाठ्यक्रम से एकदम सीधे पूछे जाते हैं। यानी कि वो चीजें तो एकदम दिमाग में फिट होनी चाहिए, आया नहीं प्रश्न की उत्तर लिख दिया। जैसे कि आप देखिए, निर्धनता और भूख से जुड़े मुद्दे भारत की चुनावी राजनीति को किस प्रकार प्रभावित करते हैं। कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, इसमें कुछ सोचना ही नहीं। कोविड के दौरान आप देखिए कि जो भुखमरी फैली हुई थी, जो जॉबलेसनेस थी, यानी काम नहीं मिल रहा था, उस दौरान सरकार ने जिस प्रकार से राशन को बांटा, उसने कहीं ना कहीं राजनीति पे भी प्रभाव। अब इस तरीके से अप्रोच अगर आप डेवलप कर लीजिए तो आपके लिए ये आंसर लिखना बेहद आसान हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन देखिए, ठीक है, संविधान की उद्देशिका संविधान के आधारभूत लक्षण एवं मानव गरिमा की वृद्धि का प्रतिज्ञान करती है। The preamble of the constitution affirms the basic features of the constitution and the promotion of human dignity. Elucidate. अब स्पष्ट कीजिए, यानी कि आपको बताने की जरूरत है। तो मैंने अभी वैसे भी आपसे बोला था कि प्रियम्बल एक ऐसी चीज है जिसको आप अगर डिटेल में समझ लीजिए।
तो आपको पूरा संविधान समझ में, ठीक है। डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल की बात प्रियम्बल इटसेल्फ कहती है, तो जब preamble itself dignity of individual की बात करती है तो आपको यहां पर वही और वही उसने पूछा है कि किस प्रकार से प्रियम्बल जो है ह्यूमन डिग्निटी को प्रमोट करने की बात कहती है और कॉन्स्टिट्यूशन में कैसे इसको एक्सप्लेन किया गया। आप इसको इस पॉइंट को यहां पर पॉइंट वाइज डिस्कस कर सकते हैं। तो ज्यादा डिटेल में आगे एक एक करके क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। अभी हम लोग सिर्फ प्रश्न की एक झलक देख रहे हैं, फिर हम लोग धीरे धीरे एक एक प्रश्न को देखते जाएंगे और उन प्रश्नों का उत्तर भी आपके सामने लेकर के आते जाएंगे। आप भी पूर्व वर्षों के प्रश्नों को हल करते जाइए, उनके उत्तर लिखते जाइए, एप्लीकेशन पर अपलोड करते जाइए, आपको उनके आंसर मिल जाएंगे। आपको यह भी पता चलता जाएगा कि इस आंसर में कैसे और सुधार करें और अपनी बात कम से कम शब्दों में लिख दें। गागर में सागर भरना अगर आपको आ गया तो आप ये समझ लीजिए कि पीसीएस या आईएएस दोनों ही आसान एग्जाम है। अच्छा, मजेदार बात क्या है कि पिछले चार पांच वर्षों से अगर आप एग्जाम के तुलना करें, UPSC की तुलना करें पीसीएस के साथ में, तो आप पाएंगे कि मेंस में जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो ऑलमोस्ट मिलते जुलते आ रहे हैं। जीएस टू में जो UPSC पूछ रहा है उसी प्रश्न को भाषा बदल करके यूपीपीसीएस भी पूछ रहा है। तो अगर आपके लिए तैयारी बेहद आसान हो गई। अब ये नहीं रहा कि बाइफर्केट होकर नहीं आप पीसीएस दे रहे हैं तो आप आईएएस में नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि प्रश्न की प्रकृति बिल्कुल वैसी है। अगर आप पेपर उठाइए, जैसे कि आप जीएस टू का पेपर उठा लीजिए UPSC का, और जीएस टू का पेपर निकाल लीजिए पीसीएस का, आप दोनों को देखिए मिलाइए। जब आप मिलाएंगे तो आप पाएंगे कि दोनों में प्रश्नों को एक ही बात पूछी जा रही है, बस पूछने का तरीका वहां पे भिन्न। ठीक है, आइए नेक्स्ट। अब ये तो हमने कुछ प्रश्न देखे जहां पर 125 वर्ड में हमको लिखने की जरूरत थी। अब आ जाइए देखते हैं कुछ ऐसे वर्ड प्रश्न जो कि 200 शब्दों में हमें लिखने की जरूरत पड़ती है। अब मैं जैसे मैंने अभी देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन आ गया आपके सामने, कहते हैं सार्वजनिक धन के संरक्षक के रूप में, सार्वजनिक धन के संरक्षक के रूप में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की भूमिका का परीक्षण करिए। अब आप समझिए कितना आसान क्वेश्चन है। अगर आपने आर्टिकल 148 से 151 के बीच में पढ़ लिया, ठीक है, 151, तो यहां पर आप बड़ी आसानी से कैग की भूमिका की परीक्षण कर सकते हैं। अब कैग की भूमिका होती क्या है बताइए? संचित निधि से जो पैसा निकलना है वो कैसे निकलेगा? कैग के कहने पे निकलेगा।
तो ये कैग की ही तो ज़िम्मेदारी है। तो जितने भी खर्चे हैं उन खर्चों पर किसकी नज़र रहती है? कैग की रहती है। यानी आप जब भी, अब देखिए मज़ेदार बात क्या होती है, आप समितियों को पढ़ते हैं तो भी आप कैग के बारे में पढ़ते हैं, यानी कि अब एक ही प्रश्न है, इसी प्रश्न को अलग अलग तरीके से पूछ सकते हैं। यानी कैग क्या करता है? खर्चे पे नियंत्रण करता है, संचित निधि से जो पैसा निकल रहा है 266, 267 आकस्मिक निधि, वहाँ से जो पैसा निकल रहा है, आर्टिकल की बात कर रहा हूं, तो वहाँ से जो पैसा निकल रहा है उस पर वो नियंत्रण रखता है, एक भी पैसा फिजूल खर्च ना हो सके। यहां जहां आप देखिए कैग यहां नियंत्रण कर रहा है कि नहीं नियंत्रण कर रहा। अब इसी प्रश्न को वो चाहे यूपीपीसीएस तो इसी प्रश्न को घुमा के पूछे, इसी प्रश्न को घुमा के कैसे पूछेगा? पूछेगा कि विधायिका कार्यपालिका पर कैसे नियंत्रण, विधायिका कार्यपालिका पर कैसे नियंत्रण करती है, तो वहाँ लोक लेखा समिति है, नियंत्रण करेगी। ठीक है, तो ये सीधा प्रश्न है। इस प्रश्न, इन, इस प्रकार के प्रश्नों को मैंने कहा था कि बॉडीज जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज, उनको आपको इतने अच्छे से पढ़ना है कि सीधे आने वाले प्रश्नों में तो बिल्कुल भी गलती नहीं होनी। ठीक बात है। इसके ऊपर वाला प्रश्न देखते हैं। भारत में पंचायती राज व्यवस्था की सफलताओं को सीमित करने वाली समस्याओं का विश्लेषण कीजिए। ठीक है, पंचायती राज व्यवस्था, इन समस्याओं का सामना करने में तिहत्तरवां संविधान संवैधानिक संशोधन कितना सफल रहा। अब देखिए पंचायती राज व्यवस्था, ठीक है, यूपी पीसीएस का बेहद फेवरेट टॉपिक। यूपी पीसीएस में इससे प्रश्न आना ही आना है, प्रीलिम्स में भी आएगा और मेंस में भी आएगा। यानी सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, तिहत्तरवां और चौहत्तरवां तो मैंडेटरी है, बहुत अच्छे से पढ़ करके जाना। अब सफलताओं को सीमित करने वाली समस्याओं का विश्लेषण करिए। अब समस्याओं का जब विश्लेषण करेंगे तो आप इसमें फिर वही बात है, आप इसमें क्या करेंगे, इसमें पहले आप लिखेंगे भूमिका। क्या करेंगे इसमें, पहले आप लिखेंगे इसमें भूमिका। आइए देखते हैं जरा एक मिनट। अब इसमें क्या करेंगे, क्वेश्चन को जब आंसर लिखने चलेंगे तो आंसर में क्या करेंगे, आप सबसे पहले इसमें भूमिका लिखेंगे, ठीक है, और उसके बाद क्या लिखेंगे कि इसकी बॉडी लिखेंगे। तो जब बॉडी लिख रहे होंगे तो बॉडी में आप लिखते समय तीन बातों को तीन बातों को डिस्कस करेंगे। कहां समस्या, एक तो राजनीतिक स्तर पर क्या समस्या है, ठीक है, दूसरा प्रशासनिक स्तर पर क्या समस्या है, ठीक, और तीसरा तीसरा आपका क्या है, सामाजिक स्तर पर क्या।
ठीक है, आखिर तो राजनैतिक, प्रशासनिक, सामाजिक तीन स्तरों पर समस्या आप यहां पर देखेंगे। ठीक भाई, पंचायतों में समस्या क्या है? कार्यों का सही से बंटवारा नहीं है, कौन सा क्या कार्य होना है। सबसे बड़ी समस्या है कि उनको वित्तीय शक्तियां नहीं प्रदान की गई। वित्त, वित्तीय, वित्त की जब भी उनको जरूरत है, प्रॉपर टैक्सेशन की व्यवस्था नहीं की गई है उनके लिए, तो उनको क्या करना है? राज्य की तरफ देखना है। राज्य के साथ समस्या क्या है? उसको केंद्र की तरफ देखना है। देखिए, ये सवाल ऐसे सवाल होते हैं कि जब आप इनको हल कर रहे होते हैं, इसमें कई बार आप अपने आसपास के वातावरण के न्यूज़पेपर वगैरह को जब पढ़ते रहते हैं तो आपको आंसर्स मिलते रहते हैं। जैसे कोई सरकार बनी तो वो सरकार क्या करती है? केंद्र सरकार से पैसा मांगती है, राज्य सरकार, क्योंकि उसके पास पैसे की, आर्थिक संसाधनों की कमी वहां पर है। अब केंद्र सरकार से, राज्य सरकार ने केंद्र सरकार से मांगा है तो राज्य सरकार से कौन मांग रहा है? राज्य सरकार से कौन मांगता है? ये पंचायतें मांगती हैं। तो पंचायतों के राजनीतिक समस्याएं हैं, प्रशासनिक समस्याएं हैं, सामाजिक समस्याएं हैं, ठीक है, वित्तीय रिसोर्सेज की कमी है, यानी कि जो उनके वित्तीय रिसोर्सेज हैं वो वित्तीय रिसोर्सेज की कमी है, वित्तीय संसाधन। तो अब उनके पास वित्तीय संसाधन नहीं है, तो अब साधन नहीं है, तो अब वित्तीय संसाधन नहीं है तो उनको क्या करना है? वित्तीय संसाधनों को जुटाना पड़ेगा। अब उसने पूछा कि क्यों, क्या दिक्कत है, किसकी वजह से, तो इससे फायदा क्या हुआ? उन्होंने कहा कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया, उससे क्या फायदा हुआ? तो अब आपको सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जानने की जरूरत है कि उसमें उसमें क्या फायदा हुआ, किस प्रकार से संसाधनों को सुनिश्चित किया गया, किस प्रकार से इनके जो चुनाव होने की समयावधि है वो निर्धारित की गई। पहले कोई निश्चित नहीं था, कभी चार साल में हो रहे, कभी तीन साल में, कभी हो ग्यारह ग्यारह साल तक नहीं हो रहे। बिहार के कई गांवों में बहुत सालों तक चुनाव नहीं हुए। तो हर चीज को इससे निर्धारित करने से क्या फायदा हुआ? ये फायदा हो गया कि पंचायतें काफी हद तक मजबूत होने लगी, यानी स्थानीय लेवल पर क्या हुआ, पंचायतें मजबूत हुई तो स्थानीय सुशासन जो है वो विकसित हुआ। सबसे बड़ी चीज क्या है कि जब ये अमेंडमेंट आया तो इस अमेंडमेंट के माध्यम से क्या हुआ, इस अमेंडमेंट के माध्यम से वहां पर महिलाओं को भी जो है स्थान प्रदान किया गया, यानी उनके लिए आरक्षण सुनिश्चित। अब 33% सीट महिलाओं के लिए आरक्षित। देखिए, सामान्य विचारधारा, सामान्य सोच क्या है भारतीय समाज की कि महिलाएं तो कुछ नहीं कर पाएंगी, ठीक है, महिलाओं के लिए संभव नहीं है राजनीति कर पाना। लेकिन जब ये अमेंडमेंट हो गया, इस अमेंडमेंट को अगर आप ध्यान से समझें तो आप देखेंगे इस अमेंडमेंट के बाद महिलाओं के प्रति लोगों की सोच में बदलाव। पहला, इस अमेंडमेंट का एक फायदा तो यह हुआ कि महिला सशक्तिकरण के नाम पर महिलाओं ने शिक्षा की तरफ कदम बढ़ाना। अधिकतर लोगों का यह कहना था कि महिलाएं प्रधान बनेंगी लेकिन वो तो बहुत अशिक्षित हैं, घर से बाहर नहीं निकली हैं, इसलिए उनको पता ही नहीं है कि कैसे हमें ये चलाना है, प्रधान बन के काम कैसे करना है। तो ऐसे में महिलाओं ने इस बात को गलत साबित किया, वो बाहर भी निकली, उन्होंने शिक्षा की तरफ भी जागरूकता दिखाई, और ना सिर्फ जागरूकता दिखाई बल्कि उन्होंने क्या किया, उन्होंने आगे बढ़ करके औरों को भी जागरूक कर दिया। तो सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से ये बेनिफिट हमको देखने को मिल गया। महिलाओं ने, महिलाएं क्या होती, अपव्ययी होती, कम पैसा खर्च करती, उन्होंने निर्धारित बजट में काम करना आसानी से काम कर दिया, जिस बजट के लिए हमेशा पुरुष परेशान रहते थे कि ये बजट कम है। तो ये जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन है उससे यहां पर हम लिख दें, बता देंगे कि ये ये बेनिफिट, ये ये फायदे हमें पंचायतों को मजबूत करने में, ठीक है, विकेंद्रीकरण हुआ, प्रशासनिक विकेंद्रीकरण हुआ, राजनीतिक विकेंद्रीकरण हुआ, ठीक है। तो अब विकेंद्रीकरण के बड़े अपने फायदे हैं, तो डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर हुआ, शेयरिंग हुई, तो उसके अपने फायदे देखने को मिल गए। तो जब वो फायदे देखने को मिले तो उन फायदों को हम यहां पर एक एक करके करते जाएंगे। भाई राजनीतिक विकेंद्रीकरण की व्यवस्था क्या है? राजनीतिक विकेंद्रीकरण का फायदा है कि एमपी एमएलए से तो आप पांच साल छह साल में मिल पाएंगे, लेकिन प्रधान से तो डेली मिलते हैं। तो जब प्रधान से आप डेली मिलते हैं तो आपके लिए प्रधान चुनना आसान है, वहां आप अपनी बुद्धि विवेक का इस्तेमाल करेंगे, भाव में बह करके नहीं करेंगे। जबकि एमपी एमएलए में क्या है, दलीय राजनीति के भाव में बह जाएंगे आप। तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी एक तरीके से मजबूत होती चली जाएगी, ठीक है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन से प्रशासनिक लेवल पर अगर हम देख लें तो प्रशासनिक लेवल पर क्या हो गया कि अगर इधर प्रधान है तो हमारा ढांचा इस तरीके से रहा कि ये प्रधान है तो ये BEO हो गया, यहाँ पे अगर ब्लॉक प्रमुख है तो यहाँ पे ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर हो गया, यहाँ वीडियो हो गया, लेखपाल हो गया, यहाँ ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर हो गया, यहाँ जिला है तो यहाँ पे डीपीआरओ हो गया। तो इससे क्या हुआ, एक प्रशासनिक ढांचा बन गया। लेकिन कमजोरी क्या है कि पंचायतों के पास अपना कैडर नहीं है। अब पंचायतों के पास खुद का कैडर नहीं है, यानी काम करने के लिए वो किस पर निर्भर कर रहे हैं, काम करने के लिए वो सरकारी तंत्र पर ही निर्भर कर रहे हैं, ठीक है। तो पंचायतें बेसिकली, जब पंचायतों की हमने इस प्रश्न को, जो हमने प्रश्न देखा था अभी यहां पर, इस प्रश्न में जब हम पंचायतों की बात कर रहे थे, पंचायती राज व्यवस्था की बात कर रहे थे, तो यहां पर हम देख रहे थे कि उनको समस्याएं क्या हैं कि उनको सशक्तिकरण कर देने में संशय है। क्यों? क्योंकि ऐसा लगता है कि राजनीतिक स्तर पर क्या हो जाएगा, नए ध्रुवीकरण तैयार हो जाएंगे, नए राजनीतिक केंद्र तैयार हो जाएंगे, ग्रामीण स्तर पर तैयार हो जाएंगे। प्रशासनिक में दिक्कत क्या है कि कैडर पंचायतों के पास अपना कैडर नहीं है, यानी पंचायतें जो हैं तंत्र पर निर्भर कर रही हैं। जबकि तिहत्तरवें संविधान संशोधन क्या कह रहा है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन कह रहा है कि लोकतंत्र जो है, कह रहा है कि जो लोकतंत्र है आपका, इस लोकतंत्र में लोकतंत्र में देखिए, लोकतंत्र शब्द जब आ रहा है तो वो कह रहा है कि ये जो तंत्र है इसने ही सारा गड़बड़ कर रखा है कि तंत्र मंत्र है इसका, भैया काम तो होना नहीं है, ठीक है। तो ये तंत्र मंत्र को कमजोर कर दो भैया और लोक को कर दो मजबूत, ठीक। तो तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन कहता है कि भैया लोक जितना मजबूत होता जाएगा कार्य उतना सुगम होता है, ठीक है। तो सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से इस लोक को जो है मजबूत करने की कोशिश की गई, इसको शक्ति प्रदान करने की कोशिश। कितना आसान प्रश्न है, आप बताइए, इसको लिखना बिल्कुल कठिन है? नहीं कठिन है, बिल्कुल कठिन नहीं है। बस आपको एक बार इसको बिंदुगत क्रमवार लिखने की आवश्यकता यहां पर है। तो जिस प्रकार से अब देखिए कुछ प्रश्न हमने जैसे देखे बहुत आसान प्रश्न आते हैं, इसमें एक प्रश्न बिल्कुल बिल्कुल भी कठिन नहीं होते हैं, ये आपको ध्यान देने की जरूरत है, ठीक है। कैसे कठिन नहीं होते आप ये समझिए। अब एक और प्रश्न देखिए, ठीक है, अब प्रश्न देखिए, भारतीय संविधान का ढांचा संघात्मक है परंतु उसकी आत्मा एकात्मक है। बिल्कुल सीधा प्रश्न है, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। इस प्रश्न में क्या क्या दिक्कत है आपको कि इस प्रश्न को अगर आंसर लिखना हो संघात्मक, अगर आपको फेडरल स्ट्रक्चर के बारे में पता है, संघात्मक ढांचे के बारे में पता है, ठीक, तो आपके लिए इस प्रश्न का आंसर लिखना बेहद आसान है। संघात्मक ढांचा है, क्यों? क्योंकि इंडिया में पावर शेयरिंग है। इंडिया ने क्या किया, कनाडा का मॉडल अपनाया, सशक्त केंद्र के साथ राज्यों के को प्रदान की शक्तियां। तो एक तरफ एकात्मक है, इमरजेंसी लगा दी, एकात्मक है, इलेक्शन कमीशन है, एकात्मक है आपका, ठीक है, जुडिशरी है, एकात्मक है, लेकिन दूसरी तरफ संघात्मक भी है। संघात्मक कैसे है? वैसे आप सारे कार्य करने के लिए स्वतंत्र हैं, राज्य अपने कानून विषयों पे कानून बनाएंगे और केंद्र अपने विषयों पे कानून बनाएंगे। इस तरीके के जब प्रश्न आते हैं तो आपको देखने की जरूरत पड़ती है कि आपके अगर सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर, केवल और केवल कॉन्सेप्ट क्लियर है, उतने में ही आप प्रश्न का उत्तर लिखने में सक्षम हो जाते। ठीक बात है, समझ में आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं है यहां तक। तो इस तरीके के कोई भी प्रश्न आए, आप उन प्रश्नों को आसानी से पढ़िए, आपको लगेगा कि कितनी आसानी से क्वेश्चन सॉल्व किए जा सकते। ठीक बात है। इस प्रकार से हमने कुछ प्रश्नों को, कुछ प्रश्नों की विवेचना की, कुछ प्रश्नों को देखा, कुछ प्रश्नों को समझा। ठीक, जैसे एक क्वेश्चन देखिए, ये पंद्रह क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह में देखिए, उप उन मुख्य उपायों की विवेचना कीजिए जिनके द्वारा भारतीय संसद कार्यपालिका पर नियंत्रण रखती है। अब आप देखिए, आप तो वैसे ही कभी अगर संसद की कार्रवाई देखेंगे आपको पता चल जाएगा कि संसद की कार्रवाई ही अपने आप में कार्यपालिका पे कितना महत्वपूर्ण नियंत्रण रखती है। एक बेहद आसान प्रश्न है, आपने पढ़ा भी होगा, पचासों बार पढ़ा होगा, ठीक है, आपने देखा भी होगा, लेकिन आपने इस दृष्टिकोण से नहीं समझा होगा कि इसको कैसे हल करना चाहिए। आइए जरा एक मिनट के लिए इसको भी देख लेते हैं और अब देखिए, हमने कहा कि संसद की बात की, तो जब ये कहा संसद, संसद कैसे कंट्रोल करेगी, तो संसद क्या विधायिका है, संसद क्या है? विधायिका, ठीक है। अब सिंपल सी बात है, विधायिका के अंदर ही तो कार्यपालिका है, यानी कि सरकार कोई भी काम करेगी जब तक यहां से उसके कार्यों को अनुमति नहीं दी जाएगी तब तक क्या सरकार कार्य कर पाएगी? नहीं कर पाएगी। यानी कि यहां पर जो भी कार्यक्रम होंगे, जो भी घटनाएं होंगी, जैसे फॉर एग्जांपल जो कार्यपालिका है इसका गठन, ठीक, इस और इसकी जवाबदेहिता, तो ये किसके लिए उत्तरदायी है कार्यपालिका? अनुच्छेद आर्टिकल 75 3 की अगर हम बात कर लें, आर्टिकल 75 क्लॉज 3 की बात करें, तो ये कार्यपालिका किसके प्रति जवाबदेह है? लोकसभा के प्रति। ये अपने लोकसभा के प्रति जवाबदेह है, यानी कोई भी कार्य करे तो पहला तो नियंत्रण यही है, ठीक है। ऐसे ही अगर बात करें, जब भी कार्यपालिका, जब भी प्रथम बैठक होगी कार्यपालिका की, तो सर संसद की पहली बैठक होगी तो राष्ट्रपति का क्या होगा? अभिभाषण होगा। तो जब वो मोशन ऑफ थैंक्स लाया जाएगा, धन्यवाद प्रस्ताव लाया जाएगा, तो इसी की तो आलोचना, इसी के कार्यों की समीक्षा की जाएगी, आलोचना की जाएगी, बताया जाएगा। तो जो प्रधानमंत्री का, जो राष्ट्रपति का अभिभाषण है, उसके लिए जब मोशन ऑफ थैंक्स आएगा तो मोशन ऑफ थैंक्स क्या है? नियंत्रण तो है इसके ऊपर। ऐसे ही नेक्स्ट आप कह सकते हैं बजट। तो बजट क्या है? क्या कार्यपालिका बजट अपने आप पारित कर सकती है? नहीं पारित कर सकती है। कार्यपालिका बजट हमेशा क्या है, पूरी लोकसभा के द्वारा पारित किया जाता है, यानी विधायिका का नियंत्रण फिर बजट के माध्यम से कार्यपालिका के ऊपर, ठीक है। ऐसे ही समितियां बनाई गई, लोक लेखा समिति बनाई गई, ठीक है। तो अब समितियों के माध्यम से क्या है, जो भी पैसा खर्च हो रहा उसकी जांच पड़ताल की जा रही, यानी कि फिर इसके ऊपर नियंत्रण हो गया। आप देखिए कैसे कितना आसान है, आप पार्लियामेंट संसद पूरी पढ़ जा रहे हैं, लेकिन ये क्वेश्चन आया तो आप घबरा गए, कैसे आंसर लिखेंगे। अरे घबराना है ही नहीं भाई, वहां तो उसने पूछा इतना सीधा प्रश्न है, लेकिन बस UPSC बिल्कुल ऐसे सख्त पापा की तरह होता है कि धीरे से उसने पूछ लिया कहां गए थे, बस आप डर गए। मम्मी पूछेंगे बेटा कहां गए थे, मोहित के घर गए थे, लेकिन पापा ने पूछा कहां गए थे, अब एकदम आपकी जान निकल गई, अरे बाप रे क्या बताएं। तो आप इधर उधर घूमने लगे, नहीं नहीं वो उधर जा रहे थे, फिर रास्ते में अंकल मिल गए, अंकल ने कहा मोहित घर पे बुला रहा है, फिर हम, तो आप ऐसे टहलने लग गए, आपका आंसर गलत हो गया। आंसर तो एकदम सीधा है, कह रहा है कि भैया बजट आर्टिकल 75 3 है, आपका बजट हो गया, यहां पर, यहां पर आपका क्या बोलते हैं मोशंस, जो प्रस्ताव ध्यान आते हैं, ठीक है, उन प्रस्तावों के माध्यम से, ठीक है, या फिर प्रश्नकाल, जीरो आवर, ये सब विधियां ही तो हैं नियंत्रण करने की। अब आप बताइए, जब इस सवाल को आप लिख रहे हैं, आप बता रहे हैं कि प्रश्नकाल के माध्यम से नियंत्रण है, जीरो आवर्स के माध्यम से नियंत्रण है, ठीक है, सेंसर मोशन, निंदा प्रस्ताव लाकर के नियंत्रण के रखा जा सकता है, ठीक है।
अविश्वास प्रस्ताव अभी आया थोड़े दिन पहले, मोदी जी को बुलाने के लिए कि संसद में आओ बोलो, मोदी जी आए बोले। तो मोदी जी क्या एग्जीक्यूटिव तो हैं, कार्यपालिका ही तो हैं, तो प्रधानमंत्री कार्यपालिका है, गृह मंत्री कार्यपालिका है, तो उनको आकर के जवाब देना पड़ा। जवाब देने के लिए मजबूर किसने किया? विधायिका ने। देखिए विधायिका का नियंत्रण है कि नहीं नियंत्रण है, ऐसी तमाम बातें हैं जो आप यहां पर लिखते जाते हैं। बहुत जरूरी नहीं कि आपको बहुत सारे आर्टिकल्स याद होने चाहिए, कुछ भी, कुछ आर्टिकल भी अगर आपको याद होंगे तो भी आपका काम चलेगा। आपको सिर्फ आंसर का मीनिंग, क्वेश्चन का मीनिंगफुल आंसर लिख देना है सिस्टमैटिक फॉर्मेट में स्ट्रक्चरिंग करके, और ये आपका तब आएगा। ये देखिए, ये एक दिन में आने वाली चीज नहीं है, ये एक दिन में आने वाली चीज नहीं है कि हमने आपसे कह दिया, आपने सोचा अरे वाह कितना आसान है, सर तो कह रहे थे इतनी आसानी से इसको। आपको पहले किसी प्रश्न को पढ़ना पड़ेगा, पहले किसी टॉपिक को पढ़िए, फिर इस टॉपिक से संबंधित प्रश्न को उठाइए, प्रश्न को पढ़िए, समझिए, अंडरलाइन करिए, अलग-अलग विभाजित करिए, उसमें जो मुख्य शब्द हैं उन शब्दों के अर्थों को दिमाग में उतारिए, और फिर उस प्रश्न में जो पूछा गया है उनको बिंदुवार सजा लीजिए, स्ट्रक्चरिंग, और फिर अपना निष्कर्ष। इन प्रश्नों में सामान्यतः वो यही पूछता है, या तो समा, क्या कहता है, इवैल्यूएट कीजिए, मूल्यांकन करिए। तो जब मूल्यांकन करने को कहेगा यानी गुण दोष बता दीजिए, गुण थोड़े ज्यादा बता दीजिए। आलोचना कह सकता है, आलोचना कर दीजिए, ठीक है, आलोचना कर दीजिए। तो जब आलोचना करेगा तो आलोचना करने का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि उसने कहा आलोचना कर दीजिए, आपने खूब बुराई पे बुराई कर दी, उसकी लगे पड़े हैं आप उसकी बुराई करने में ना। आलोचना करने का मतलब है कि उसकी अच्छाइयां और बुराइयां दोनों बत, बना, बतानी है, बुराइयों पे थोड़ा ज्यादा जोर देना और उनको हाईलाइट करके कैसे उनको सुधारा जाएगा वो भी बात करनी। लेकिन दोनों बात, ये शब्दों के अंत में जो एंड में आता है, टिप्पणी करें, समीक्षा करें, आलोचना करें या क्रिटिकल एग्जामिन करें, ये इसको भी समझना बहुत जरूरी है। बहुत जल्दी हम लोग इस टॉपिक में भी एक वीडियो आपके सामने लेकर के आएंगे कि प्रश्नों के अंत में अगर इस तरीके से लिखा हो कि समीक्षा करें तो इसका आंसर क्या, उसको, उसमें, उसमें क्या लिखेंगे उत्तर में। अगर लिखा हो कि इसको मूल्यांकन करें तो उसमें क्या लिखेंगे। भाई देखिए, मूल्यांकन जब भी आप करेंगे, सीधी सी बात है, आपसे कहा मूल्यांकन करिए तो मूल्यांकन करेंगे तो यानी आप उसमें देखेंगे ना कि उसमें अच्छाइयां कितनी हैं और बुराइयां कितनी हैं, क्योंकि निष्कर्ष तो आप तभी लिख पाएंगे। अगर अच्छाइयां ज्यादा होंगी तो कहेंगे कि ये अच्छा है, बुराइयां ज्यादा होंगी तो आप कहेंगे सुधार की जरूरत है। तो मूल्यांकन करें यानी समझना है कि मूल्यांकन का तात्पर्य यहां पर क्या है, ठीक है। ऐसे ही समालोचना करें, तो जो भी शब्द आ रहे हैं, हम लोग इन शब्दों पर चर्चा करेंगे। एक विशेष वीडियो इसके लिए बनाया जाएगा जिसमें कि आपको हम ये बताएंगे कि प्रश्न के अंत में जो आया है समालोचना करना, आलोचना करना, मूल्यांकन करना, समीक्षा करना, टिप्पणी करना, इनका उत्तर कैसे लिखा जाएगा। ठीक बात है, समझ में आ गया। तो यहां पर जो प्रश्नों को हमने बताया, जैसे आंसर लिखने की कर, लिखने का तरीका बताया, कि विधियां समझाई कि आप सोच कैसे डेवलप करिए, अप्रोच आपको डेवलप करने की जरूरत है। आपको सबसे बड़ी चीज है कि यहां पर एक अप्रोच डेवलप करने की जरूरत है। उस अप्रोच के माध्यम से आप बहुत आसानी से आंसर कर सकते हैं। और इस अप्रोच में यह ध्यान रखिए कि लिखना पड़ेगा, बिना लिखे UPSC या यूपीपीसीएस नहीं निकाला जा सकता, बेईमानी है। आपको हर हालत में हर तरीके से यह प्रयास करना है कि लिखना है। ठीक बात है, तो आगे चलते हैं इसके आगे। नेक्स्ट अब बात करते हैं सर इतना तो हमने आपने बता दिया कि उत्तर कैसे लिखा जाएगा, प्रश्नों को कैसे तैयार किया जाएगा, कॉन्सेप्ट कैसे डेवलप किए जाएंगे और सिलेबस कैसे पढ़ा जाएगा। अब आया रिसोर्स की बात, यानी कौन से रिसोर्सेज तैयार किए जाएं, कैसे रिसोर्सेज बनाएं हम, यहां पर क्या क्या पढ़ें। तो देखिए Polity में बहुत आसान है कि हम बात करते हैं Polity में सबसे आसान तरीके से पढ़ने की तैयारी करने के लिए दो तीन किताबें आपके लिए महत्वपूर्ण है इसके अंदर, जिनको आप अगर ध्यान से पढ़ेंगे तो आपके लिए बेहद आसान हो जाएगा। एक किताब तो इसमें इंडियन Polity यानी भारतीय राज्य व्यवस्था, ये जो है भारतीय राज्य व्यवस्था एम लक्ष्मीकांत की, नाम नोट कर लीजिएगा, बहुत फेमस बुक है, सब जगह मिलती है। आज की डेट में UPSC की तैयारी करने वाला हर बच्चा इस किताब को पढ़ता है और एक बार नहीं पढ़ता है, चार बार छह बार, ऐसे ऐसे भी बच्चे हैं जिन्होंने इस किताब को बीस से पच्चीस बार पढ़ डाला। ठीक है, लेकिन आप अगर दिमाग से अच्छी तरीके से इसको पढ़ेंगे तो आपके समस्त प्रश्नों का उत्तर आपको इसमें मिल जाएगा, सारा सिलेबस आपका इसके अंदर कवर हो जाएगा, ये आप निश्चित मान लीजिए। ठीक है, इसके अलावा बेयर एक्ट पढ़ लीजिए, पीएम बख्शी का कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ लीजिए, या फिर आलिया पब्लिकेशन का लिख सकते हैं। हिंदी मीडियम वाले बच्चों को कई बार होता है कि क्या ले लें, तो आप आलिया पब्लिकेशन का लिख सकते हैं। और पीसीएस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर ले लीजिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर Prelims के घटना चक्र के अंतर्गत आपको मिल जाएंगे। घटना चक्र का पुनरावलोकन आता है, विषयवार आता है, इतिहास का अलग आता है, भूगोल का अलग आता है, राज्य व्यवस्था का अलग आता है, उसको आप ले लीजिए, उसमें प्रश्न आपको मिलेंगे, उन प्रश्नों को आप तैयार करते जाइए, जिससे क्या होगा, जिससे आपकी तैयारी मजबूत होती चली जाएगी। ठीक बात है, तो इन और इसके अलावा एक चीज और, अगर आपको लगता है कि आपके कुछ ऐसे शब्द हैं जिनका अर्थ बहुत क्लियर नहीं हो रहा, स्पष्ट नहीं हो पा रहा, इनके अर्थ को हम अच्छे से समझ नहीं पा रहे हैं, तो बहुत आसान है। देखिए मैं हमेशा कहता हूं, नॉर्मली बच्चे बहुत शॉर्टकट लेना चाहते हैं कि सर एक बुक बताइए हम पढ़ लेते हैं। मैं हमेशा कहता हूं आप क्या करें, आप एनसीईआरटी इलेवेंथ की जो है उसको जरूर पढ़ें।
इलेवेंथ की एनसीईआरटी पढ़ने से, वैसे तो एनसीईआरटी आपको नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ पढ़नी चाहिए, लेकिन पॉलिटी में स्पेशली मैं कहता हूं आप इलेवेंथ की एनसीईआरटी जरूर, इलेवेंथ की एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ लेने से एक फायदा ये हो जाता है कि जो आपका पॉलिटी वाला पार्ट है उसमें चाहे वो फ्रीडम हो, चाहे वो राइट्स हो, हर चीज आपको, चाहे वो कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में हो, आप चैप्टर वाइज पढ़ते चले जाएंगे, आपको उसमें अर्थ क्लियर होते। एनसीईआरटी पढ़ने का तरीका भी बहुत सही है, सिंपल है। देखिए एनसीईआरटी पढ़ने का सिंपल सा तरीका होता है कि एनसीईआरटी को तीन बार में पढ़ना चाहिए। सबसे पहली बार जब आप किसी विषय को पढ़ने जा रहे हो तो आप एनसीईआरटी की किताब उठाइए और जैसे कहानी की किताबें आप पढ़ते हैं, कहानियां सीखते हैं, वैसे ही उस चैप्टर को आप एक बार में पूरा पढ़ते हुए, अब जब एक बार आपने अच्छे से पढ़ लिया तो आपको कुछ अंदाजा लग जाएगा, और जैसे ही आपको कुछ अंदाजा लगा तो आपने क्या करना है, उस किताब को लेना है और दोबारा से उस किताब को क्या करना है, आपको पढ़ना है। लेकिन इस बार पढ़ते समय आपके हाथ में पेन या पेंसिल, हाईलाइटर होना चाहिए, और हाईलाइटर से मुख्य मुख्य पॉइंट, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में उसने लिखा कि कॉन्स्टिट्यूशन ये कार्य करता है, फिर अगला कॉन्स्टिट्यूशन ये कार्य करता है, तो जो जो पॉइंट्स वो दे रहा है उन पॉइंट्स को आप उसमें मार्क करते जाइए, हाईलाइट करते जाइए। नॉर्मली वो वैसे उसमें हाईलाइटेड टाइप से होते हैं, लेकिन आप उनको अंडरलाइन करते। थर्ड टाइम, अब एक बार, दूसरी बार आपने पढ़ लिया है, अब तीसरा प्रयास है। इस तीसरे प्रयास में आपको क्या करना है कि ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हाईलाइट किए गए हैं, इन्हीं इंपॉर्टेंट पॉइंट को क्या करेंगे आप नोट डाउन करके एक पतला सा नोट्स बना लेंगे। दो पन्ने का नोट्स एक चैप्टर का आपका बनके तैयार होगा मैक्सिमम, लेकिन वो दो पन्ने आपका फ्लिप द पेज यानी कि परीक्षा के पहले पलट के देखने में बहुत बड़ी भूमिका निभाएंगे, खासकर UPSC के, यूपीपीसीएस के प्रीलिम्स में सीधा क्वेश्चन पूछता है और वो वहीं से मिलेगा। आप उसको पढ़िए, उसको रिवाइज करिए, बार बार रिवाइज करना बहुत आसान हो जाता है। दूसरा, जब लक्ष्मीकांत पढ़ रहे हैं तो लक्ष्मीकांत से नोट्स बनाने की बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है, वो किताब अपने आप में खुद एक नोट्स की तरह। उस किताब के भीतर आप बस अलग अलग रंगों का इस्तेमाल करिए, जो मेन पॉइंट है, जो आप क्वेश्चन पेपर साथ में रखिए, जब भी पढ़िए एक रीडिंग के बाद क्वेश्चन पेपर सामने होना चाहिए। आप क्वेश्चंस देखते जाइए, जो मेन पॉइंट है वहां हाईलाइट करते जाइए। प्री का एक रंग से, मेंस का एक रंग से, अलग अलग रंग से। अगर कोई ऐसा प्रश्न, ऐसे ऐसी बात है जो उस सब्जेक्ट, उस टॉपिक से है लेकिन पुस्तक में नहीं है, तो उसको आप क्या कर सकते हैं, उसको आप गूगल से सर्च कर लीजिए, पेपर पे नोट डाउन करिए, स्टिकी नोट्स बनाइए, उसी में चिपका दीजिए। किताब इतनी सी इतनी मोटी हो जाएगी, लेकिन ये निश्चित तौर पे मान लीजिए फिर आपको कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं, आपका सब कुछ उसी में तैयार हो जाएगा।
तो ये प्रक्रिया है तैयारी करने की यूपी पीसीएस के लिए राज्य व्यवस्था। उम्मीद करता हूं कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, आप आज से ही तैयारी की शुरू कर देंगे और हमारे एप्लीकेशन लक्ष्य IAS को गूगल प्ले स्टोर पर जाकर के डाउनलोड कर लीजिए। पीसीएस के प्रश्नों को देखिए, मेंस के प्रश्नों को देखिए, उनके उत्तर लिखिए और उनको उसमें अपलोड कर दिए। अब आपकी ये चिंता भी खत्म कि अरे सर हम तो लिखते हैं, कोई हमारा चेक करने वाला नहीं है। हमारी तरफ से यह सुविधा आपके लिए है कि आप उन आंसर्स को लिख करके अपलोड करें, हम आंसर्स को चेक करेंगे, मूल्यांकन करने के बाद क्या कमियां रह गई हैं उन कमियों को बता देंगे और आप उनमें निरंतर सुधार कर सकते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं, तो 9 अक्टूबर से हमारा एक नया बैच लॉन्च हो रहा है यूपी पीसीएस के लिए सिल्वर बैच। इस बैच में पहले 500 अभ्यर्थियों के लिए 72% का ऑफ भी दिया गया है। आप शीघ्रता से इसे ज्वाइन कर लें और हमारे साथ क्लासेस का भी आनंद लें। धन्यवाद।